काइली जेनर ने 2019 में अपने खुद का स्टार्टअप चालू किया। उन्होंने इंस्टाग्राम से ही अपनी एक ई कॉमर्स ब्रांड लॉन्च की और देखते ही देखते दो साल के अंदर यानी कि 2021 में वो ब्रांड 7500 करोड़ की हो गई, यानी कि एक बिलियन डॉलर की उनकी वैल्यूएशन हो गई। आपको क्या लगता है ये सक्सेस ई कॉमर्स के कारण हुआ है? नहीं, ये ग्रोथ एक ब्रिलियंट content marketing strategy के कारण हुई, जिससे 21 साल की एक मॉडल वर्ल्ड की यंगेस्ट बिलियनर बन गई। Hello everyone, I am Lakshit Sethia and you are watching Social Seller Academy. इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि content marketing आखिर क्या होता है, कैसे हम content marketing करते हैं। मैं आपको छह प्रोसेस बताऊंगा जिसके थ्रू आप अपना इजीली content marketing कर सकते हो। और सिर्फ यही नहीं, मैं आपको ऐसे टूल्स, ऐसे सॉफ्टवेयर्स भी बताऊंगा जिससे आप इजीली content marketing करके अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हो। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन कि आखिर content marketing क्यों करें, आखिर क्या रखा है content marketing में? तो मैं सबसे पहले आपसे क्वेश्चन करना चाहूंगा कि marketing का पर्पस क्या होता है। आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि marketing का पर्पस ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स लेके आना, प्रॉफिट ग्रो करना। लेकिन marketing का जो एक्चुअल पर्पस होता है वो होता है ट्रस्ट बिल्टअप करना, जिस ट्रस्ट के कारण आगे सेल्स होती है, ब्रांड की रेपुटेशन बनती है और भी बहुत सारी चीज़ें, ब्रांड की गुडविल इंक्रीज होती है। तो जो marketing का इमीडिएट इफेक्ट होता है वो होता है ट्रस्ट गेन करना। हम कोई भी एडवर्टीजमेंट इसीलिए क्रिएट करते हैं, हम कोई भी प्रमोशन इसलिए क्रिएट करते हैं, कोई भी कैंपेन इसलिए बनाते हैं ताकि हमारी ऑडियंस के बीच में हमारा ट्रस्ट लेवल बढ़े और उस ट्रस्ट लेवल के कारण हमारी सेल्स इंक्रीज होती है। और दोस्तों, content marketing एक ऐसा तरीका है जिससे सबसे ज़्यादा ट्रस्ट इंक्रीज होता है। Content marketing से आपके यूज़र को फ्री में एक वैल्यू मिलती है और उस वैल्यू पे ट्रस्ट करते हुए वो आपके प्रोडक्ट के ऊपर ट्रस्ट करते हैं। जैसे मैं ये आपको वीडियो बना के दे रहा हूँ, इस वीडियो को देखने के बाद आप में से बहुत सारे लोगों को कुछ वैल्यू मिलेगी और वैल्यू मिलने के बाद हो सकता है कि वो हमारी वेबसाइट पे जाएंगे, हमारे कोर्सेज चेकआउट करेंगे, हमारे प्रोडक्ट्स देखेंगे, पेइंग कस्टमर बन जाएंगे। तो in a way content marketing में आप नॉलेज दे रहे हो, कोई ऐसी वैल्यू दे रहे हो जिसके बदले में आपको लोगों का ट्रस्ट मिल रहा है। तो अगर आप आज की डेट में कोई भी बिजनेस करना चाहते हो तो आपके लिए content marketing बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप ई कॉमर्स करना चाहते हो, खुद की ब्रांड बनाना चाहते हो, खुद का स्टार्टअप लॉन्च करना चाहते हो, एक इंडिविजुअल इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हो या अपने फैमिली बिजनेस को कंटिन्यू करना चाहते हो, आप कुछ भी चीज़ कर लो, आपके लिए content marketing बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आप अपने बिजनेस को स्केल अप कर सको। तो आइए समझते हैं कि किस तरीके से आप एक कंटेंट क्रिएटर बन सकते हो और अपने बिजनेस के लिए content marketing कर सकते हो। जब लोगों को content marketing के बारे में समझ आ जाता है या Social media के बारे में समझ आ जाता है तो इन जनरल उनको बहुत सारी कंफ्यूजन होती है कि कौन से प्लेटफॉर्म पे कंटेंट क्रिएट किया जाए, किस टाइप का कंटेंट क्रिएट किया जाए, कैसे कंटेंट क्रिएट करें, कैसे उसको स्केड्यूल करें, कैसे ग्रो करें। तो बहुत सारी उनके दिमाग में कंफ्यूजन होती है। I hope इस वीडियो के बाद आपकी सारी कंफ्यूजन हट जाएगी। सबसे पहले ये चीज़ देखिए कि कंटेंट ना दो प्रकार का होता है, एक होता है एंगेजिंग वाला content जिससे लोग देख के एंगेज करते हैं, जो जनरली इंस्टाग्राम फेसबुक का content होता है, जिसमें लोग देखते हैं, कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, जनरली अपने Social media में एक दूसरे को शेयर करते हैं, उसको बोलते हैं एंगेजमेंट वाला content. और दूसरा होता है S E O, search engine optimization वाला content, जो सर्च इंजन पे ऊपर आता है, जो कि जनरली यूट्यूब वाला content होता है या फिर ब्लॉग वाला content होता है, जिसको लोग सर्च करते हैं और बेसिकली वो content सर्च रैंकिंग पे आता है और वहां से लोग उसको फाइंड आउट करते हैं। तो एक होता है एंगेजमेंट वाला content और एक होता है सर्च इंजन वाला content. अब ये सबसे पहले आपको देखना है कि आपका बिजनेस क्या है। आप अगर लोगों को कुछ दिखाना चाहते हो तो आप एंगेजमेंट वाले content पे जाओ, अगर आप लोगों को कुछ बताना चाहते हो तो आप एसईओ वाले content पे जाओ। जैसे कि मैं अगर कोई मॉडल होता, अगर कोई हीरो होता तो मैं इंस्टाग्राम वाले content में जाता, लेकिन मैं एक ट्यूटर अच्छा हूँ तो इसीलिए मैं बताता अच्छा हूँ, लोगों को सिखाता अच्छा हूँ, इसीलिए मैं यूट्यूब वाले content पे गया हूँ। तो इस तरीके से सबसे पहले आप अपना प्लेटफॉर्म डिसाइड कर लेते हो। अब दोस्तों content marketing के लिए किसी भी content बनाने का और उस content को रिलीज करने का छः प्रोसेस होता है। इन छह प्रोसेस को अगर आप फॉलो कर लिए तो आप इजीली content बल्क में क्रिएट कर सकते हो, एफिशिएंटली क्रिएट कर सकते हो और लॉन्ग टर्म तक की content marketing कर सकते हो। तो बेसिकली जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ, कोई भी content बनाता हूँ या फिर कोई ब्लॉग लिखता हूँ, तो मैं इस सिक्स Step Process को फॉलो करता हूँ और मैं चाहता हूं कि आप ये सारे सिक्स स्टेप्स को बहुत अच्छे से समझें। जो सबसे पहला प्रोसेस है वो होता है कंटेंट रिसर्च करना, फिर होता है content को स्क्रिप्ट करना, फिर होता है content को शूट करना, लिखना या content को एडिट करना, फिर होता है उस content का एक थंबनेल बनाना, उसके बाद होता है उस content को पोस्ट करना प्लेटफॉर्म पे, और फिर एट द एंड होता है content को प्रमोट करना। ये छह पॉइंट के बारे में मैं आपको डिटेल में बताता हूं। अक्सर लोगों को ये समझ नहीं आता कि वो किस तरीके से content को रिसर्च करे, किस तरीके से content को खोजे। तो इस प्रॉब्लम के लिए मैं आपको एक सिंपल सा सॉल्यूशन देना चाहूंगा कि सबसे पहले आप खुद से पूछिए कि आपको कौन से टॉपिक के ऊपर इंटरेस्ट है और सेकेंड चीज, कौन से टॉपिक की डिमांड मार्केट में ज़्यादा है। आप दोनों चीज़ को एनालाइज कीजिए कि कौन सा ऐसा टॉपिक है जिस पे आपको इंटरेस्ट है एंड कौन सा ऐसा टॉपिक है जिसका मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड है, बहुत सारे लोग सर्च कर रहे हैं। और फिर इन दोनों को चेक करते हुए, इन दोनों को देखते हुए आप अपना सबसे पहले एक टाइटल लिखिए। तो इसको बेसिकली इस तरीके से किया जा सकता है कि आप चेक कर सकते हो कि कौन से टॉपिक के ऊपर कितने लोग इंटरेस्टेड हैं। और इस चीज़ के लिए बहुत सारे कीवर्ड रिसर्च टूल्स होते हैं, जिसमें से जो सबसे अच्छा टूल है वो यूट्यूब के लिए विडआईक्यू नाम का टूल है। और अगर आप ओवरऑल देखें तो एशरेफ या फिर एस सी एम रश ऐसे टूल्स बहुत इफेक्टिव है। इन टूल्स में जाके आप अपना कीवर्ड डाल के देख सकते हो। यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि कितने लोग इस कीवर्ड को सर्च कर रहे हैं। अगर आपको फ्री में सर्च करना है तो गूगल का एक खुद का कीवर्ड प्लानर है, जहां पे आप फ्री में कोई भी वर्ड डाल के, कोई भी कीवर्ड डाल के सर्च कर सकते हो कि कितने लोग आखिर उस कीवर्ड को सर्च कर रहे हैं। और यहाँ पे आप ये भी देख सकते हो कि उसका कॉम्पिटिशन कितना है।
अगर सपोज एक कीवर्ड है जिसमें बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी आर्टिकल्स या ऑलरेडी वीडियोस डाल के रखा है, तो हो सकता है कि आपकी वीडियो का भी रैंक ही ना हो, आपका कंटेंट अच्छा होने के बाद रैंक ना हो। इसीलिए जब आप स्टार्ट करते हो तो आपको एक ऐसा कीवर्ड लेना पड़ता है जिस कीवर्ड पे बहुत ज़्यादा वॉल्यूम हो और उसका कंपटीशन लो हो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके कंटेंट को देखें। अब एक बार अपना प्राइमरी और अपना सेकेंडरी कीवर्ड खोजने के बाद, अपना खुद का एक टाइटल लिखने के बाद आप रिसर्च करना शुरू करते हो। ऑनलाइन आप जितने भी और कंटेंट है उसको देखते हो, ये चीज़ देखते हो कि क्या चीज़ मिसिंग है अभी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कंटेंट पे, और आप ट्राई करते हो कि जितनी भी बुक्स है, किताबें हैं और ऐसी जगहें हैं जहाँ से आप कंटेंट को ला सकते हो, आप वहाँ से अपने पास कंटेंट को ला के रखते हो, ताकि जो आपका कंटेंट है वो एक फ्रेश कंटेंट रहे। अब एक बार कंटेंट रिसर्च करने के बाद जो सेकंड प्रोसेस है वो है स्क्रिप्ट करने का। और स्क्रिप्टिंग अपने आप में ही कला है। एक अच्छे कंटेंट के लिए ये बहुत मैटर करता है कि आप अपने कंटेंट को किस तरीके से स्क्रिप्ट करते हो। अब दोस्तों स्क्रिप्टिंग के लिए मैं दो टूल्स का यूज़ करता हूँ। एक तो है एवरनोट। एवरनोट को आप डेस्कटॉप पे भी डाउनलोड कर सकते हैं, अपने फ़ोन में भी डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी आपके कंटेंट के आइडियाज़ हैं आप यहाँ पे नोट डाउन करके रख सकते हैं और अपनी स्क्रिप्ट क्रिएट कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से मैं सारी अपनी स्क्रिप्ट प्रिपेयर करता हूँ। इसके अलावा दोस्तों एक और एक बहुत अच्छा टूल है जिसका नाम है ट्रेलो। जो भी आपको कंटिन्यूसली आइडियाज़ आते हैं आप यहाँ पे अपने आइडियाज़ लिख के रखो ताकि आपके आइडियाज़ कभी मिस ना हो। याद रखिए आपको स्क्रिप्टिंग ना हमेशा बुलेट पॉइंट्स में करना है ताकि आप मेन मेन पॉइंट नोट करके रखो। आपको बहुत लंबी लंबी स्क्रिप्ट नहीं लिखना, अदरवाइज आपका बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होगा और आप कंटेंट बनाने में जो बाकी सारी चीज़ें हैं उनमें टाइम नहीं दे पाओगे। अब दोस्तों जो तीसरा स्टेप है वो है अपने कंटेंट को शूट करना, एडिट करना और प्रोड्यूस करना। जब एक बार आपकी अच्छे से स्क्रिप्ट हो जाती है तब आप कंटेंट को शूट करते हो। अगर आप वीडियो बना रहे हो तो आप प्रॉपर शूट करते हो। अगर आप वीडियो नहीं बना रहे हो, कोई ब्लॉग लिख रहे हो, तो आप सिस्टमेटिकली उस सारे कंटेंट के एसेट्स को अरेंज करके टाइप करना शुरू करते हो। और एक बार कंटेंट को लिखने के बाद या कंटेंट को शूट करने के बाद आप उसको एडिट करते हो। मतलब बहुत सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जिसमें आप फंबल करते हो, वीडियो जहाँ अच्छे से नहीं बनती है या ब्लॉग में बहुत सारी अलग-अलग मिस्टेक्स होती है, वो सारी चीज़ों को आप एडिट करते हो, कट आउट करते हो। अगर आपको कोई इमेजेस डालना है तो आप इमेजेस वहाँ पे डालते हो। बेसिकली जितना हो सके अपने कंटेंट को प्रिसाइज करते हो और कॉन्साइज करते हो, छोटे से छोटा उसको बनाते हो। अब दोस्तों कंटेंट शूट करने के लिए मैं फ़ोन का यूज़ करता हूँ। ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए मैं बोया का माइक यूज़ करता हूँ और रोड का माइक यूज़ करता हूँ। बोया का जो माइक है ये आपको छः सात सौ रुपये में अमेजन का मिल जाएगा और ये जो रोड का माइक है ये थोड़ा सा एडवांस लेवल का है, ये शायद आपको चार पाँच हज़ार रुपये में ऑनलाइन मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप वीडियो कंटेंट बना रहे हो तो उसमें ऑडियो का अच्छा होना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक वीडियो में जो सेवेंटी परसेंट इंपॉर्टेंस होती है वो ऑडियो की होती है। अब इसके बाद दोस्तों मैं एडिट करने के लिए पावर डायरेक्टर नाम का एक डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर है उसका यूज़ करता हूँ। आप अगर फ़ोन में एडिट करना चाहते हैं तो आप काइन मास्टर नाम का एक सॉफ्टवेयर है वो यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। सो बेसिकली uh, मैं क्या करता हूँ कि मैं जितने भी पार्ट्स है, जितने भी ब्लैंक पार्ट्स है उसको एडिट आउट करके सबसे पहले वीडियो को कट कर लेता हूँ, जितने भी ख़राब पार्ट्स हैं उनको निकाल देता हूँ, रिमूव कर देता हूँ, एक सिंपल वीडियो बना लेता हूँ और उस वीडियो को फिर मैं ऊपर से एडिट करना शुरू करता हूँ। फिर मैं वापस वीडियो को देखता हूँ, जहाँ जहाँ पे मुझे लगता है कि जो चीज़ डाउनलोड करके लानी चाहिए, कोई इमेज रखना चाहिए, तो उसको मैं नोट डाउन कर लेता हूँ कि कौन से सेकंड में कौन सी टाइप की इमेज मेरे को ला के अपने पास प्लेस करना है, या फिर कौन सी टाइप की स्टॉक वीडियोज़ जो होती है वो मेरे को ला के वहाँ पर प्लेस करना है। फिर मैं ऑनलाइन रिसर्च करता हूँ अपने वीडियो से रिलेटेड या उस पार्ट से रिलेटेड में जितनी भी इमेजेस है उसको डाउनलोड करता हूँ, वैसी स्टॉक वीडियोज़ को मैं डाउनलोड करता हूँ और फिर एडिटिंग के प्रोसेस में मैं उन सारी चीज़ों को एक टाइमलाइन में डाल के उस वीडियो में एडिट कर देता हूँ। अब दोस्तों एक बार आपका मेन कंटेंट बनने के बाद इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, वो है अपने कंटेंट का थंबनेल क्रिएट करना। जो थंबनेल है वो बताता है, वो डिफाइन करता है कि आपका कंटेंट क्या है। थंबनेल से ही लोग आपकी वीडियो पे क्लिक करते हैं या आपके ब्लॉग्स में क्लिक करते हैं। तो थंबनेल बहुत इंपॉर्टेंट है। आप समझ लीजिए कि जैसे एक बुक का कवर होता है वो एक बुक के लिए कितना इंपॉर्टेंट होता है, उतना ही इंपॉर्टेंट होता है आपका थंबनेल। थंबनेल अच्छा होगा तो ज़्यादा क्लिक्स आएंगे, ज़्यादा लोग आपके कंटेंट को देखेंगे। अगर आपका कंटेंट अच्छा है लेकिन थंबनेल अच्छा नहीं है तो हो सकता है कि आपके कंटेंट को ज़्यादा लोग ना देखें। तो जितना इंपॉर्टेंट होता है एक अच्छा कंटेंट बनाना, उतना ही इंपॉर्टेंट होता है एक अच्छा थंबनेल बनाना। अब थंबनेल बनाने के लिए आप कैनवा डॉट कॉम का यूज़ कर सकते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट टूल है जिससे आप अपना बहुत अच्छा थंबनेल डिज़ाइन कर सकते हो। यहाँ पे आपको ऑलरेडी बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे जिसमें सिर्फ आपको अपना थंबनेल चेंज करना है, अपनी फ़ोटो डालनी है। जब भी आप थंबनेल बना रहे हो तो ये चीज़ का ध्यान रखो कि आप अपनी उसमें पर्सनल ब्रांडिंग ज़रूर करो, अपनी पिक्चर या अपनी फ़ोटोज़ या फिर आपके ब्रांड का जो भी you know photo या पिक्चर है, ताकि आपकी ब्रांडिंग हो, वो चीज़ को ज़रूर पुट करो। कई लोग होते हैं वो थंबनेल में बहुत सारी चीज़ें लिख देते हैं। थंबनेल में आपको तीन से चार वर्ड्स खाली लिखना है, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है। अब एक बार थंबनेल बनाने के बाद दोस्तों जो पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस है वो है इस कंटेंट को पोस्ट करना। अब जितना इंपॉर्टेंट होता है आप अच्छा कंटेंट बनाओ, उतना ही इंपॉर्टेंट होता है आप सही तरीके से उस कंटेंट को पोस्ट करो ताकि वो कंटेंट सबको दिखे। पोस्ट करना मतलब ये नहीं होता कि आप खाली डाल दो, पोस्ट करना मतलब होता है आप अपने कंटेंट को अच्छे से ऑप्टिमाइज करो। जब भी आप यूट्यूब में, इंस्टाग्राम में या किसी भी Social media प्लेटफॉर्म में या फिर ब्लॉगिंग में अपने कंटेंट को पोस्ट करते हो तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपना टाइटल क्या डाल रहे हो। आप ट्राई करो कि आपके टाइटल में आपके कंटेंट का मेन कीवर्ड हाईलाइट हो। इसके अलावा अपने कंटेंट का प्रॉपर पूरा डिस्क्रिप्शन डालो। डिस्क्रिप्शन में भी ट्राई करो कि जितना हो सके आपका जो मेन कीवर्ड है और सेकेंडरी, प्राइमरी और सेकेंडरी कीवर्ड्स है, ये दोनों चीज़ें आपकी डिस्क्रिप्शन में आनी चाहिए। आप ट्राई करो कि हैशटैग्स लगाओ। इनफैक्ट अगर आप यूट्यूब में वीडियो डालते हो तो आप वहाँ पे भी हैशटैग्स लगाते हो, आप इंस्टाग्राम पे डालते हो तो वहाँ पे भी हैशटैग्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और फिर दोस्तों यूट्यूब में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होता है यूट्यूब टैग्स, जिसमें आप अगेन अपने प्राइमरी और अपने सेकेंडरी कीवर्ड्स को डालते हो और लॉन्ग टेल और शॉर्ट टेल कीवर्ड्स डालते हो। लॉन्ग टेल कीवर्ड का मतलब होता है कि आप पूरा लंबा कीवर्ड डालते हो। जैसे कि सपोज मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ तो मैं लॉन्ग टेल कीवर्ड में डालूंगा how to do content marketing.
और शॉर्ट टेल कीवर्ड में मैं डालूंगा content marketing. तो जो शॉर्ट टेल कीवर्ड्स होते हैं वो जनरली एक या दो वर्ड्स होते हैं और जो लॉन्ग टेल कीवर्ड्स होते हैं वो एक लंबा सेंटेंस होता है जो लोग अक्सर सर्च करते हैं। अब दोस्तों हर एक प्लेटफॉर्म में एक बार में पोस्ट करना काफ़ी हार्ड हो जाता है और बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। इंस्टाग्राम पे भी पोस्टिंग करना, लिंक्डइन में भी पोस्ट करना, यूट्यूब में भी पोस्ट करना, सो फेसबुक में भी पोस्ट करना, ट्विटर में भी पोस्ट करना। तो इसके लिए हम एक टूल यूज़ करते हैं जिसका नाम है बफर। बफर से आप क्या कर सकते हो कि मल्टीपल Social media प्लेटफॉर्म्स में आप एक बार में पोस्ट कर सकते हो। सो आपको सिर्फ एक बार सारी चीज़ें लिखना है और एक बार पोस्ट करने के बाद ही आपके जितने भी Social media अकाउंट्स है, जिस, जिसका अकाउंट आपके बफर अकाउंट से कनेक्टेड है, वहाँ पे ऑटोमेटिकली पोस्ट हो जाए। इस वीडियो में मैं जितने भी टूल्स बता रहा हूँ उनकी जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जो सिक्स्थ प्रोसेस होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि एक बार पोस्ट होने के बाद आपको कंटिन्यूसली अपने content को प्रमोट करना है ताकि एटलीस्ट इस content को 5000 से ज़्यादा लोग देखें। अक्सर ये होता है कि लोग एक बार content को पोस्ट करने के बाद छोड़ देते हैं और कंप्लीटली सर्च इंजन के ऊपर रिलाय हो जाते हैं और कई बार अच्छे content भी वर्क नहीं करते क्योंकि उस content का प्रमोशन नहीं किया गया होता। तो मैं आप सभी को ये सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप कोई content पोस्ट करते हो, पब्लिश करते हो, उसके बाद उस content को प्रमोट करो। भले ही आप इंस्टाग्राम, फेसबुक या यूट्यूब में पैसा देके प्रमोट कर सकते हो, इन हर प्लेटफॉर्म पे प्रमोट करने का ऑप्शन है। जैसे कि आप जब भी यूट्यूब पे वीडियो डालोगे वहाँ प्रमोट करने का ऑप्शन है, वहाँ से आप अपनी वीडियो को इनिशियल लेवल पे प्रमोट कर सकते हो। तो आप 100-200 रुपये भी डालोगे ना उस वीडियो पे तो उसको हज़ारों लोग देख लेंगे उस वीडियो को। वैसे ही इंस्टाग्राम पे भी अगर आप कोई भी content डालते हो तो वहाँ पे बूस्ट का ऑप्शन आता है या फिर प्रमोट करने का ऑप्शन आता है। अगर यहाँ से भी नहीं तो फेसबुक का एड मैनेजर होता है, आप वहाँ से जाके content को प्रमोट कर सकते हो। लेकिन आप इस चीज़ को अश्योर करो कि एटलीस्ट आपके content को 5000 से ज़्यादा लोग देखें, ताकि वो आगे सोशल शेयरिंग करें, ताकि वो एंगेजमेंट करके उस content की रैंकिंग बढ़ाए। तो दोस्तों एक content को लॉन्च करने का ये छः प्रोसेस होता है। ये छः प्रोसेस को आप कंटिन्यूसली करते हो, बहुत सारे content के साथ करते हो, तो इसको हम content marketing बोलते हैं और ये किसी भी Online Business का बेस होता है। I hope दोस्तों इस वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, अगर वीडियो वैल्यूएबल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना। कोई भी टूल से रिलेटेड कोई भी डाउट्स है आपके मन में तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आप इस content को मोनिटाइज कर सकते हो, यानी कि कौन-कौन से तरीके से आप content से पैसा जनरेट कर सकते हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।